एक मिनट में सत्तर बार धड़कता है हमारा दिल। एक एवरेज लाइफ टाइम में तकरीबन एक मिलियन बैरल ब्लड पंप करता है हमारा दिल। खुशियाँ हों या गम, हर पल को महसूस करता है ये दिल। यकीनन बहुत खास होता है हमारा दिल। लेकिन कैसे पहचाने कि इस दिल पर मंडरा रहा है खतरा? क्या है Cardiac Arrest के लक्षण? आइए जानते हैं।
आज हम बात करेंगे heart attack और Cardiac Arrest के बारे में। अगर हम देखें तो heart attack को समझना चाहें तो heart attack में क्या होता है कि हार्ट में तीन आर्टरीज़ होती हैं जो कि हार्ट की मसल को सप्लाई करती हैं, और जब हार्ट की आर्टरी में खून का थक्का जम जाता है या चर्बी इकट्ठा होती है उसमें खून का थक्का आता है तो सडनली हार्ट की मसल में खून नहीं जाता है और वो मरने लगती है। इसमें हमारे पास छः घंटे होते हैं। अगर छः घंटे तक खून नहीं गया तो हार्ट की मसल परमानेंटली मर जाती है। इसको हम heart attack बोलते हैं। और बहुत बार heart attack की वजह से या अदरवाइज़ हार्ट में एक इलेक्ट्रिकल शॉर्ट सर्किटिंग होती है करंट की, जिससे कि हार्ट की गति बड़ी इरेगुलर हो जाती है, बड़ी फास्ट हो जाती है और फिर हार्ट चलना बंद कर देता है, जिसको हम Cardiac Arrest बोलते हैं, जिसमें कि आदमी की सडन डेथ होती है। अब heart attack के अगर हम लक्षण देखें तो शुरू में ज़्यादातर मरीजों को heart attack के समय में एक क्लासिकल पेन होता है, जो कि चेस्ट के बीच में एक पेन होता है, जो कि बाएं हाथ या दाएं हाथ दोनों में जा सकता है या जबड़े में जा सकता है, गले में जा सकता है। और उसके साथ मरीज़ को बहुत घबराहट होती है और पसीना आता है, सांस फूलती है। ऐसा पेन यूजुअली मिस नहीं हो सकता। कभी-कभी अगर शुरू में मरीज़ समझता है कि गैस का पेन है या सर्वाइकल पेन है या दांत का दर्द है, बट कुछ देर बाद उसको पता चल जाता है ये heart attack है और वो मिस नहीं कर सकता इसको। दस परसेंट पेशेंट ऐसे होते हैं जिनको ज़्यादातर जिनको डायबिटीज़ होती है, जिनमें heart attack साइलेंट भी हो सकता है या एटिपिकल सिम्टम हो सकते हैं। जैसे किसी को थोड़ा पसीना आ गया, ज़रा सी घबराहट लगी या उल्टी आने लगी या पेट में दर्द हो रहा है या डकार आने लगी, ऐसे मरीजों को भी heart attack इस तरीके से भी आ सकता है। स्पेशली ये कॉमन होता है जिनको डायबिटीज़ है या जो लेडीज़ होती हैं। लेडीज़ में बहुत क्लासिकल पेन बहुत बार नहीं होता है। और जब किसी को heart attack हो तो हमें ये देखना होता है heart attack के मरीजों में ज़्यादातर डेथ जो होती हैं वो मरीज़ के अस्पताल पहुंचने से पहले पहले हो जाती हैं, और ये डेथ्स होती हैं इलेक्ट्रिकल शॉर्ट सर्किटिंग से। और इनको अगर बचाना है और heart attack से मरीज़ की जान बचानी है तो सबसे पहला चीज़ ये होनी चाहिए, अगर किसी को इस टाइप का दर्द हो या कोई और फीलिंग हो इस टाइप की तो उसको डिनायल नहीं करना चाहिए। सुबह अगर चार बजे दर्द हो रहा है, वो सोचे कि लोग सो रहे हैं, हम किसी को जगाएं नहीं, या सुबह दिखा लेंगे या चार घंटे बाद दिखा लेंगे, तो ऐसा नहीं करना चाहिए।
इंडेक्स ऑफ सस्पिशन हाई होनी चाहिए। और अगर ऐसा दर्द है तो पहली चीज़, घर में आजकल एस्प्रिन की गोली लोगों को रखनी चाहिए या सबके पास होती है। एक अगर डिस्प्रिन की गोली जवान के नीचे रखे, उसको चूस लें उस समय, 50% लोगों की जान heart attack के बाद इसी से बच सकती है। ये बड़ा स्टैंडर्डाइज्ड और वेल स्टडीड ये थेरेपी है। 50% मरीजों की जांच खाली एक एस्प्रिन की गोली चूसने से बच सकती है, अगर उसी समय चूसा जाए, निगला ना जाए। दूसरा, अगर पेन ठीक ना हो तो नियरेस्ट doctor के पास जाके एक अपनी ईसीजी करा के चेक कर लें कि heart attack है या नहीं है। और अगर heart attack है तो दो तरीके के इसमें इलाज होते हैं। एक तो इमीडिएट हम दवा देते हैं जिससे कि ये खून का थक्का डिज़ोल्व कर लें हम, जिसको हम थ्रोम्बोलिटिक थेरेपी कहते हैं। आजकल ये काफ़ी नर्सिंग होम्स और हॉस्पिटल में अवेलेबल है। Heart attack के बाद अगर फिर एक कुछ दवाएं होती हैं जो हमें देनी पड़ती हैं कि दूसरा heart attack ना हो या जो ब्लॉकेजेस हार्ट की आर्टरीज में है वो आगे ना बढ़ें। इसमें एक दवा होती है एस्प्रिन और क्लोपिडोग्रिल की, जिससे कि खून पतला रहता है, जमता नहीं है। एक दवा होती है स्टैटिन की, जिससे कि चर्बी की लेवल कम होती है और हार्ट की आर्टरीज में इन्फ्लेमेशन कम होता है। और तीसरी दवाएं होती हैं एस इनहिबिटर या ए आर बीज, जिसकी वजह से हार्ट पे स्ट्रेन कम होता है और आगे चल के डिजीज़ का प्रोग्रेशन नहीं होता है। तो ये अगर हम दो तीन दवा लें, इसके साथ अपना लाइफस्टाइल चेंज करें, अपना डायबिटीज़ कंट्रोल करें अगर है, ब्लड प्रेशर कंट्रोल में रखें, एक्सरसाइज रेगुलर करें और कोई स्ट्रेस ना लें, कोई टेंशन ना लें, तो इन सिचुएशन में मरीज़ को life even after heart attack normal रह सकती है। इसके अलावा जो दूसरी चीज़ है वो Cardiac Arrest है, जिसमें कि हार्ट सडनली रुक जाता है, जिसमें सबसे ज़्यादा खतरा होता है मरने का। और इसमें जो हार्ट रुकता है वो एक इलेक्ट्रिकल शॉर्ट सर्किटिंग की वजह से रुकता है। और इसको ठीक करने का एक ही तरीका है कि उस समय हम या तो मरीज़ को कस के हार्ट की मसाज दें, जिसको हम कार्डियक मसाज बोलते हैं, जो कि आजकल बहुत लोगों को सिखाई जा रही है as a part of basic cardiac life support या एडवांस कार्डियक लाइफ सपोर्ट, स्कूलों में भी सिखाई जाती है। या हम अगर जैसे हम आजकल पब्लिक्स पे फॉरेन कंट्री में जाएं तो हर जगह ही होते हैं, आजकल भी इंडिया में काफ़ी पब्लिक प्लेसेस में, जैसे स्टेशन है, एयरपोर्ट है, बाकी जगहों में, मॉल्स में वो डिफिब्रिलेटर होता है, एक इलेक्ट्रिकल डिफिब्रिलेटर होता है जिसमें हम इलेक्ट्रिकल शॉक देते हैं पेशेंट को, जिससे की वजह से अगर वो हम तीन मिनट तक दे के अंदर दे दें तो मरीज़ बचाए जा सकते हैं, उनकी रिदम स्टेबलाइज हो सकती है। तो एक तो ये चीज़ है कि हमारे यहाँ हम ज़्यादातर लोगों को ये कार्डियक मसाज देना आना चाहिए, किसी मरीज़ की हम सड़क पे, रास्ते में कहीं भी जान बचा सकते हैं। दूसरा, अगर डिफिब्रिलेटर है तो उसको हमें डिफिब्रिलेट करना चाहिए।